Hello students, welcome to SBT Chela. As you know, I am Saket Saksham and I am running English grammar class for students, intermediate students. And in this video, I gonna discuss about interrogative sentence of present indefinite tense. Present indefinite tense के कुछ जो अफर्मेटिव और नेगेटिव सेंटेंस होते हैं उसके बारे में ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं पिछले वीडियोज़ में, तो अगर वो नहीं देखा है तो वो देख लेना, ज़्यादा बेटर समझ में आएगा। अभी के टाइम पे इंटरोगेटिव के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो इंटरोगेटिव का मतलब क्या होता है ये समझ लेते हैं। इंटरोगेटिव मतलब होता है प्रश्नवाचक वाक्य। इंटरोगेटिव सेंटेंस मतलब प्रश्नवाचक वाक्य। और प्रश्नवाचक वाक्य मेजरली दो टाइप के ही होते हैं। एक जो क्या से शुरू होने वाला होता है, जिसका आंसर या तो हाँ होता है या तो ना होता है। अगर मैं तुमसे पूछता हूँ कि क्या तुम गधे हो, तो इसका आंसर तुम या तो हाँ बोलोगे या तो ना बोलोगे, और ज़्यादातर चांस है कि ना ही बोलोगे, ठीक है। अगर मैं कुछ और चीज़ें बोल देता हूँ, क्या तुम पढ़ते हो, क्या तुम लिखते हो, क्या तुम क्रिकेट खेलते हो, क्या तुम मूवीज़ देखते हो, क्या तुम गाने सुनते हो, सारे के सारे क्या से शुरू होने वाले वाक्य हैं और सबका जो रिप्लाई होगा या तो यस होगा या फिर नो होगा। तो ये सारे के सारे जो वाक्य हो गए ना, ये पहले टाइप में आ गए। और दूसरा क्वेश्चन इस तरह से होता है जिसका रिप्लाई आप कुछ और दोगे कि क्या अगर बीच में आता है तुम क्या करते हो, तो इसका बहुत सारा रिप्लाई हो सकता है। तुम कैसे करते हो, तुम कहाँ रहते हो, तुम कहाँ जाते हो, तुम कब पढ़ते हो, तुम कब खेलते हो। तो ये सारे के सारे जो वाक्य हो गए ये हो गए दूसरे टाइप वाले में। तो दोनों हम लोग बारी बारी से डिस्कस कर लेते हैं। जैसे पहला टाइप जो है क्या से शुरू होने वाला है, उसका ट्रांसलेट कैसे करते हैं उसके बारे में यहाँ पे कुछ लिख रखा है, उसको समझते हैं तो आगे बढ़ते हैं। जैसे जिन प्रश्नवाचक वाक्यों की शुरुआत क्या से होती है, यानी कि शुरुआत में ही अगर क्या होता है तो उसका अनुवाद की शुरुआत में, यानी कि जब उसका अनुवाद करेंगे, ट्रांसलेट करेंगे, तो क्या की जो अंग्रेजी है, क्या की जो इंग्लिश होती है वाट, उसको नहीं लिखा जाता है, ठीक है। और इसकी जगह पे सहायक क्रिया, मतलब बल्कि सहायक क्रिया जो कि हेल्पिंग वर्ब होता है, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में हेल्पिंग वर्ब के रूप में क्या यूज़ करते हैं, तो हम लोग डू और डज यूज़ करते हैं, है ना, डू या डज। तो ये डू डज जो है इसको हम लोग लिख देते हैं शुरू में, ठीक है। और डू डज को शुरू में लिख देते हैं, सब्जेक्ट से पहले लिख देते हैं, और पहले लिख के वाक्य के अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह लगा देते हैं, और इस तरह से हमारा ये हो जाता है कंप्लीट। अब एग्जाम्पल से समझेंगे तो हमारे लिए ज़्यादा बेटर रहेगा। चलो एग्जाम्पल पे देखते हैं। तो एग्जाम्पल है हमारा, स्ट्रक्चर पहले देख लेते हैं। सबसे पहले इस तरह के वाक्यों में क्या से शुरू होना चाहिए और लास्ट में ता है ती है यूजुअली दिखेगा तो हम पहचान जाएंगे कि हाँ ये प्रेजेंट इंडेफिनिट का है। हालांकि सिर्फ ता है ती है देख के ये पहचान में नहीं आता है, क्योंकि काफ़ी सारे कुछ वाक्य पैसिव वॉइस में चले जाओ तो वो चला जाएगा कि पहचान में आ जाएगा कि ये ता है, है लेकिन फिर भी ये प्रेजेंट इंडेफिनिट का नहीं है। तो उसके बारे में पैसिव वॉइस में ज़्यादा डिटेल में डिस्कस करेंगे। अभी के लिए पहचानने के लिए सबसे आसान तरीका यही है कि ता है ती है दिख जाए वाक्य के अंत में तो समझ लेना कि ये प्रेजेंट इंडेफिनिट का है, और शुरू में अगर क्या मिल जाए तो प्रेजेंट इंडेफिनिट का ये इंटेरोगेटिव है। जैसे पहला एग्जाम्पल ही देख लेते हैं, लिखा है क्या आप मुझे जानते हैं, ते हैं आ गया लास्ट में और शुरू में क्या है, तो ये प्रेजेंट इंडेफिनिट का है। और इस वाले स्ट्रक्चर पे do does के बाद सब्जेक्ट लगाओ, नॉट अगर है तो लगाओ, नहीं है तो नहीं लगाओ, उसके बाद वर्ब, वर्ब के बाद ऑब्जेक्ट यूज़ करेंगे और सॉल्व हो जाएगा। तो जैसे क्या आप मुझे जानते हैं का ट्रांसलेट करते हैं तो क्या आप मुझे जानते हैं, सबसे पहले do does में से कुछ लगेगा, क्या लगेगा, तो सब्जेक्ट क्या है, सब्जेक्ट है आप यानी कि तुम, तो तुम जो होता है वो प्लूरल सब्जेक्ट होता है, क्योंकि सिंगुलर सब्जेक्ट में हम लोग किसको किसको मानते हैं, ही सी इट, कोई एक नाम रहेगा तो सिंगुलर, यहाँ पे ही सी इट कोई एक नाम नहीं है, यू है तो यू हो गया प्लूरल, और प्लूरल के साथ लगाते हैं हम लोग डू, तो लिख लेते हैं यहाँ पे डू. उसके बाद सब्जेक्ट लगाएंगे, do does के बाद सब्जेक्ट लगाते हैं, सब्जेक्ट यूज़ करते हैं हम लोग, तो do does के बाद हम लोग क्या यूज़ करते हैं, सब्जेक्ट। तो सब्जेक्ट भी देख लेते हैं, सब्जेक्ट क्या है हमारा, तो सब्जेक्ट है हमारा यू, तो डू के बाद लगा दिया हमने यू। उसके बाद नॉट लगाएंगे, not option में यहाँ पे स्ट्रक्चर में लिखा है ना नॉट, तो ऑप्शन में रहेगा कि मतलब अगर हमें नॉट यहाँ पे लगाना है कि नहीं लगाना है, तो क्वेश्चन में नॉट रहेगा, यानी कि नहीं, अगर वाक्य में नहीं रहेगा तो नॉट क्यों लगाएंगे, तो नॉट लगाने की यहाँ पे ज़रूरत है नहीं। आ गया सीधे वर्ब पे, तो वर्ब क्या है, जानना, क्योंकि कोई भी काम जो होता है उसी को वर्ब बोलते हैं हम लोग, तो वर्ब है जानना, तो आप जानने की इंग्लिश लिख लेते हैं do you K N O W, do you know. उसके बाद किसे जानने की बात हो रही है, मुझे, तो मुझे जो हो गया वो हो गया ऑब्जेक्ट, और इसमें लिख दिया do you know मी, और लास्ट में लगा दिया क्वेश्चन मार्क, और ये टेंस हो गया हमारा, वाक्य हो गया हमारा कंप्लीट। ठीक है, दूसरे वाक्य पे ध्यान देते हैं। जो दूसरा वाक्य है, क्या राम सोता नहीं है। अब यहाँ पे ही सी इट कोई एक नाम, तो राम तो एक नाम है, तो यानी कि ये हो गया हमारा सिंगुलर सब्जेक्ट, और सिंगुलर सब्जेक्ट है तो इसके पहले हम लोग लगाएंगे डज, तो डज लगा दिया। डज के बाद राम का जो आर होगा वो कैपिटल होगा, डज राम सब्जेक्ट भी हो गया। अब नहीं है इसमें तो इसके लिए हम लगाएंगे नॉट, क्योंकि स्ट्रक्चर में नॉट होता है, तो डज राम नॉट. उसके बाद क्या है, सोना, काम तो सोना ही है, तो वर्ब तो सोना है, तो S L double E P sleep, last में लगा दिया क्वेश्चन मार्क, और ये वाक्य हो गया हमारा कंप्लीट। ठीक है, तो अब आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा। आ, दूसरा एग्जाम्पल, या जैसे कि एग्जाम्पल देखने के बाद कुछ एक्सरसाइज थ्री है यहाँ पे लिखा हुआ, ये सारे एक्सरसाइज को पॉज करो, वीडियो को, एक्सरसाइज को नोट करो, इसे अपने से करने की कोशिश करो, कुछ प्रॉब्लम होती है तो कमेंट करके बताओ। ठीक है, इसका ऐसे इसको नोट कर सकते हो। इसके अलावा अगर इसका आंसर चाहिए होगा तो वो टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा मेरे, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में ही है। टेलीग्राम पे ये जो थर्टी पेज है का बना रखा है मैंने, वो सारा का सारा मिल जाएगा। ठीक है, तो एक्सरसाइज थ्री के बाद आते हैं आप सीधे कुछ प्रश्नवाचक वाक्य, अब कुछ प्रश्नवाचक वाक्य ऐसे भी होंगे जो बीच में क्या आएगा या फिर क्यों भी आएगा, कैसे भी आएगा, कब भी आएगा, कहाँ भी आएगा, उनका अनुवाद कैसे करते हैं, उनका ट्रांसलेट कैसे करते हैं, उस पर पढ़ लेते हैं थोड़ा सा। कुछ प्रश्नवाचक वाक्य ऐसे होते हैं जिनमें वाक्य के बीच में कोई प्रश्नवाचक शब्द आता है। कौन सा प्रश्नवाचक शब्द आ सकता है? तो क्या, कब, कहाँ, कैसे, क्यों, कितना इत्यादि कोई भी आ सकता है। तो ऐसे वाक्यों का जब अनुवाद करते हैं तो सर्वप्रथम यानी कि सबसे पहले प्रश्नवाचक शब्द की अंग्रेजी लिख लेते हैं, यानी प्रश्नवाचक शब्द क्या, कब, कहाँ, कैसे, क्यों, कितना है, इसकी अंग्रेजी पहले लिख लेंगे। और उसके बाद सहायक क्रिया यानी कि हेल्पिंग वर्ब यूज़ करेंगे, do does में से कोई एक, उसके बाद सब्जेक्ट, not और फिर बाकी चीज़ें जो हैं वो सब यूज़ कर लेंगे हम लोग और काम हो जाएगा कंप्लीट। बाकी सब वैसे ही रहेगा जैसे पिछले में था, बस जो एक्स्ट्रा आता है उसमें क्या, कब, क्यों, कैसे, कितना, इस जो आ रहा है इसकी इंग्लिश पहले बस शुरू में लिख देते हैं, बाकी सब पिछले जैसा ही रहता है। एग्जाम्पल से देखेंगे तो ज़्यादा बेटर समझ में आएगा। चलो एग्जाम्पल पे आते हैं। तो एग्जाम्पल है हमारे सामने, स्ट्रक्चर पहले देख लो। डब्ल्यू एच वाला जो सब वर्ड होगा हमारा, डब्ल्यू एच इसलिए लिखा जाता है, डब्ल्यू से तुम्हारा बहुत सारा शुरू होता है, what, where, when, वो सब, और एच से होता है how, how many. उसके बाद do does में से कोई एक लगाएंगे, डिपेंड करता है सब्जेक्ट पे भी, सब्जेक्ट हमारा सिंगुलर है या प्लूरल है। उसके बाद सब्जेक्ट लगाएंगे, सब्जेक्ट के बाद नॉट अगर होगा वाक्य में, नहीं होगा तो लगाएंगे, नहीं होगा तो नहीं लगाएंगे। मेरे कहने का मतलब है नहीं अगर होगा तो नॉट लगाएंगे और नहीं अगर नहीं होगा तो नॉट नहीं लगाएंगे। उसके बाद वर्ब हमारा लगाएंगे, वर्ब के बाद ऑब्जेक्ट होगा तो यूज़ करेंगे, नहीं होगा तो नहीं यूज़ करेंगे। तो अब एग्जाम्पल से समझते हैं, जैसे तुम क्या करते हो, अगर पहला था क्या तुम करते हो तो do you do हो जाता, लेकिन है तुम क्या करते हो तो यहाँ पे क्या की जो इंग्लिश होगी वो तो हमें लिखनी होगी, वो पहले लिखनी होगी। चलो लिखते हैं, समझते हैं। जैसे तुम क्या करते हो तो सबसे पहले हो जाएगा what, W H A T what. अब वाट के बाद हमें लगाना है do does में से कोई एक, लेकिन यू तो प्लूरल सब्जेक्ट मानते हैं हम लोग, तो इस वजह से हो जाएगा do, what do. अब सब्जेक्ट है यू तो यू लगा दिया, what do you. और उसके बाद करने का होता है do, verb हमारा do ही है तो डू लगा दिया, तो what do you do. तो यहाँ देख के हो सकता है कन्फ्यूज़न आया हो, लेकिन नहीं भी आया हो तो कुछ कह नहीं सकते, लेकिन अगर आया हो तो बता देता हूँ। पहला वाला जो डू है वो हेल्पिंग वर्ब है और दूसरा वाला डू जो है वो मेन वर्ब है, ठीक है। दूसरे वाक्य में आ जाते हैं हम लोग। दूसरा वाक्य है वह कहाँ जाती है। सबसे पहले कहाँ की इंग्लिश लिखेंगे, कहाँ की इंग्लिश हो जाती है हमारा where, W H E R E लिख दिया वेयर। अब वेयर के बाद हेल्पिंग वर्ब लगाना है, हेल्पिंग वर्ब do लगाएंगे या डज, कन्फ्यूज़न अगर हो तो क्लियर करते हैं इसको कि सी, वह की बात हो रही है ना, वह कहाँ जाती है, तो ही सी it कोई एक नाम रहेगा तो सिंगुलर सब्जेक्ट, तो इसके लिए लगाएंगे हम लोग इसके साथ डज, वेयर डज, डज के बाद सब्जेक्ट है सी, उसके बाद वर्ब है गो, और ये हो गया हमारा complete where does she go, और ये वाक्य हो गया हमारा पूरा। इतने एग्जाम्पल से समझ में आया तो ठीक है, नहीं तो इसके लिए तो कुछ और एग्जाम्पल भी लिख के रखें, जैसे वह संस्कृत कब पढ़ता है, कब वाला भी कर लेते हैं। कब का इंग्लिश हो जाता है हमारा when, W H E N when. अब वह है तो वह के लिए हेल्पिंग वर्ब लगेगा डज, when does he, हो गया इतना। अब पढ़ना वर्ब है क्योंकि इसके बाद तो वर्ब ही लिखेंगे, तो रीड। अब क्या पढ़ने की बात हो रही है तो वो हो जाएगा ऑब्जेक्ट। संस्कृत पढ़ने की बात हो रही है तो संस्कृत लिख देंगे लास्ट में S A N S K R I T, और लास्ट में question mark, when does he read Sanskrit. और इस तरह से हमारा ये हो गया। चलो आगे बढ़ते हैं। जैसे तुम मुझे कैसे जानते हो, तो कैसे की इंग्लिश हो जाएगी हाउ. अब जानने वाला कौन है, सब्जेक्ट कौन है, सब्जेक्ट है यू, क्योंकि तुम मुझे जानते हो ना, कैसे जानते हो, तो डू लगा देते हैं यू के लिए, how do you. उसके बाद वर्ब है नो, जानना, और किसे जानने की बात हो रही है, मुझे, तो उसके लिए लगा देंगे me. How do you know me, तुम मुझे कैसे जानते हो, ये भी कंप्लीट। नेक्स्ट वाला डिस्कस कर लेते हैं, वह उसकी मदद क्यों नहीं करती है, ठीक है, तो क्यों नहीं, क्यों के लिए हो जाएगा वाई, सब्जेक्ट है, क्यों के बाद क्या आएगा, हेल्पिंग वर्ब, तो हेल्पिंग वर्ब लग जाएगा इसमें डज, why does, उसके बाद सब्जेक्ट सी, नॉट है इसमें तो नॉट लगाएंगे, why does she not help, क्योंकि वर्ब तो हेल्प करना ही है तो इसलिए हेल्प। किसकी मदद, तो उसकी मदद, उसकी मदद में यहाँ पे लड़का भी हो सकता है, लड़का की मदद कर रही होगी तो लड़का, लड़की की मदद कर रही होगी तो लड़की। वाक्य को पढ़ के पता नहीं चल रहा है कि लड़के की मदद करने की बात हो रही है या लड़की की, तो इस कंडीशन में हम क्या करते हैं, लड़की है तो मान लेते हैं कि लड़की की मदद कर रही होगी, इसलिए ऑब्जेक्ट लगा देते हैं her. Why does she not help her, और लास्ट में लगा दिया क्वेश्चन मार्क, वाक्य हो गया हमारा कंप्लीट। ठीक है, इतना होने के बाद जाहिर सी बात है कुछ ना कुछ तो समझ में आया ही होगा। तो ये रहा एक्सरसाइज फोर, नोट कर लो पॉज करके और फिर इसे ट्रांसलेट करने की कोशिश करो, कोई प्रॉब्लम आए तो कमेंट करो। आगे बढ़ते हैं। अब आता है कुछ ऐसे शब्द जैसे कि कौन वाले शब्द आ गए कि तुम्हें हिंदी कौन पढ़ाता है। अब ये भी तो ता है आ गया तो प्रेजेंट इंडेफिनिट का हुआ और कौन वाला आ गया, तो कौन वाले का जो ट्रांसलेशन होता है वो थोड़ा डिफरेंट होता है। चलो पढ़ लेते हैं, समझते हैं, आगे बढ़ते हैं। कौन वाले वाक्यों का अनुवाद करने के लिए कौन की अंग्रेजी हु को एक वचन कर्ता मान लेते हैं, यानी सिंगुलर सब्जेक्ट मान लेते हैं। अब हु को हमने सिंगुलर सब्जेक्ट मान लिया तो इसका स्ट्रक्चर देखो कैसे बनेगा। हु के बाद क्या आएगा, हु के बाद वर्ब आएगा, लेकिन वर्ब में ऐसे या ई एस तो लगेगा, ठीक है, क्योंकि हमको मालूम है अफर्मेटिव में हम सब्जेक्ट अगर सिंगुलर होता था तो वर्ब में ऐसे ई एस लगाते थे और उसके बाद ऑब्जेक्ट लिख देते थे, कंप्लीट हो गया इतने में ही। दूसरा है कि अगर निगेटिव होगा तो हु के साथ डज not use करेंगे, फिर वर्ब, फिर ऑब्जेक्ट और क्वेश्चन मार्क लगा के ये भी हो जाएगा कंप्लीट। एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करते हैं।
तुम्हें हिंदी कौन पढ़ाता है? तो चलो सबसे पहले कौन तो हो ही जाएगा, क्योंकि यहाँ पे सब्जेक्ट कौन है, सब्जेक्ट तो कौन ही है, पढ़ाने वाला कौन है, कौन है। तो हु, हु के बाद वर्ब आएगा teaches, T E A C H, teach. अब टीच में देखो, अब कभी-कभी कंफ्यूजन होता है बच्चों को कि एस यूज़ करें वर्ब में या ई एस यूज़ करें, ये कैसे पता चलेगा। तो सीधे सीधे समझो कि अगर वर्ब में डायरेक्ट एस लगा, जैसे टीच में एस लगाते हैं तो पढ़ के देखो, टीच में एस लगा दिया तो पढ़ेंगे क्या इसे, पढ़ने में ही थोड़ा सा अनकंफर्टेबल सा होता है, तो इसमें लगाते हैं हम लोग ई एस, तो हो जाता है टीचेस, नहीं तो स स स जैसा साउंड टीचर्स, मतलब खुद ही पता चलता है कि नहीं बन रहा, नहीं बोल पा रहे हैं हम अच्छे से, तो इसलिए लगाते हैं टीचर्स। तो who teaches, who teaches हो गया। क्या पढ़ाने की बात हो रही है, हिंदी और तुम्हें, यहाँ पे दो दो ऑब्जेक्ट आ रहा है, समझ रहे हो, तो दोनों से बन सकता है। जैसे पहले कि तुम्हें कौन पढ़ाता है, यू लगा देंगे तो तुम्हें हो गया, तुम्हें कौन पढ़ाता है, और उसके बाद लास्ट में हिंदी लिख देंगे, Hindi, who teaches you Hindi, तुम्हें हिंदी कौन पढ़ाता है, ये हो गया कंप्लीट। दूसरा तरीका इसका कैसे कर सकते हैं, अगर मान लो पहले हमने लिख दिया हु, ठीक है, हु के बाद लगा दिया teaches, who teaches Hindi, who teaches Hindi, तो यानी कि इसका मतलब हो गया कि हिंदी कौन पढ़ाता है। अब किसको पढ़ाने की बात हो रही है वो भी लिखना है, तो अब अगर यू को बाद में लिखेंगे तो साथ में टू भी लगाना पड़ेगा, who teaches Hindi to you, ठीक है, और ये हो गया हमारा कंप्लीट। ठीक, नेक्स्ट वाले को देखते हैं, महात्मा गांधी को कौन नहीं जानता है। सबसे पहले हु, अब नेगेटिव वाला है तो हु के साथ do to लगेगा नहीं, क्योंकि हु को हमने पहले ही देखा कि एक वचन कर्ता मान के चलते हैं, तो हु के साथ लगा दिया does not, who does not. अब वर्ब क्या है, जानना, नो, किसे जानने की बात हो रही है, तो महात्मा गांधी को जानने की बात हो रही है, तो who does not know Mahatma Gandhi, ठीक है, और इतना पे हो गया हमारा कंप्लीट। ठीक, लास्ट में क्वेश्चन मार्क लगाना नहीं भूलेंगे। तो ये हो गया हमारा कंप्लीट हु वाला भी। इस तरह से हमने तीन प्रश्नवाचक वाक्यों का तीन, तीन टाइप समझ लिया। अब देखो इसके बाद में इसका भी एक्सरसाइज फाइव है, आराम से देखो, नोट करो, ट्रांसलेट करने की कोशिश करो, कोई प्रॉब्लम आती है तो कमेंट करो। और इसके बाद जब पांच एक्सरसाइज, मतलब एक दो जो था वो पहले ही मैंने दे रखा था प्रीवियस वीडियोस में, अभी मैंने थ्री फोर और फाइव दिया है, एक और दे रहा हूँ थोड़ा सा एक्स्ट्रा वर्क, एक्सरसाइज सिक्स। इसमें मिसलेनियस है, मिसलेनियस इसलिए क्योंकि अफर्मेटिव, नेगेटिव और इंटरोगेटिव सारा का सारा मिक्स है। इंटरोगेटिव के जो तीन टाइप हमने अभी डिस्कस किया है इस वीडियो में, वो सारा इसी में है। तो एक्सरसाइज सारा करने की कोशिश करो। और उसके बाद अब वीडियो के एंड में भी मैं क्या करता हूँ कि सारे लोग टेलीग्राम पे जाके तो देखोगे नहीं इसका सोल्यूशन, हो सकता है देख भी लो, लेकिन अगर नहीं देख पाते हो, अगर तुम्हारे पास जियो फ़ोन है, उस कंडीशन में यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, अभी के वीडियो में आगे दो तीन सेकंड में सबको दो दो सेकंड के लिए सारे एक्सरसाइज का सॉल्यूशन दिखाने वाला हूँ, तो स्क्रीनशॉट ले लेना और मिला लेना। जैसे कि ये हो गया हमारा एक्सरसाइज वन का सोल्यूशन, आराम से देखो और मिला लेना। फिर एक्सरसाइज टू का सोल्यूशन है, फिर अब एक्सरसाइज थ्री का, इसके बाद एक्सरसाइज फोर, एक्सरसाइज फाइव और लास्ट में एक्सरसाइज सिक्स। तो ये सब पॉज करके देख लेना, ज़्यादा समझ में आएगा, ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। और आज के लिए इतना ही रखते हैं, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस के साथ। तो समझ में आया हो तो कुछ अच्छा सा कमेंट भी कर दिया करो, थोड़ा बहुत मोटिवेशन मिल जाएगा मुझे भी, अच्छे से अच्छे वीडियो बनाता रहूँगा और अच्छे से एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगा। तो मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, टिल then सीखते रहो।